हेलो फ्रेंट्स, आज हम इस वीडियों बताएंगे वार्ट्साप पे आया हुआ अधार काड को कैसे प्रिंट करते हैं, प्रिंट करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है, तो चलिए हम वीडियो को सुरू करते हैं, तो सबसे पहले आपको अपने फोटोसाप को क्लिक करके य अपने फोटोसाप को यहां से जाना है, मिनवाइच कर देना है, यहां से आपको क्लिक करके मिनवाइच कर देना है, मिनवाइच करने के बाद इसके बाद आप यहां देख सकते हैं, मेरे डेश्टाप पे अधार का फोटो मेरे डेश्टाप पे है, इसको हम कांपी करके इसके बाद यहां माउस का बटम लाके छोड़ देंगे तो आप यहां देख सकते हैं open नहीं हो रहा है इस तरह से कुछ error आ रहा है इस तरह से problem आए तो आपको क्या करना है यहां से okay कर देना ओके करने के बाद फिर से अपने फोटस्टाप को यहां से minimize कर देना है minimize करने के बाद इसके बाद आपको यहां desktop पर माउस से क्लिक करने के बाद इसके बाद यहां अपने माउस का इस पर right पटम क्लिक करना है इसके बाद आपके सामने इस तरह से आ जाएगा तो आपको नीचे आ जाना है तो आप यहाँ देख सकते हैं लिखा open width आपको open width पे क्लिक करना है इसके बाद आपको इस साइड में आ जाना है तो आप यहाँ देख सकते हैं लिखा paint आपको paint पे क्लिक कर देना है नीचे यहाँ, save पे click कर देना है, click करने के बाद, इसको cancel कर देना है, यहाँ से आपको cancel कर देना है, cancel करने के बाद, इसके बाद, इसी तरह से, इस पे भी अपने mouse का right button click करना है, इसके बाद, open भी आपको इस पे click कर देना है, फिर से आपको क्या करना है, यहाँ से pen पे click कर द कर देना है यहां से फायल में positively कर देंगे इसके बाद हीक शेब कर देना है इसको भी यहां से the बोटम लाक यहां छोड़ देना है तो आपका इमेज बहुत आसान तरीके से फोटसाब में खुल जाएगा मुझे इन दोनों को फोटो को कराप करना है तो सबसे पहले आप इहां देख सकते हैं ए फोटो तेढ़ा है तो इसको हम सीधा करेंगे सीधा करने के लिए आपको यहाँ आ जाना है आपको यहाँ रोटेट कणर चनुवंस पे क्लिक कर देना है इसकेous सामने करने के लिए कीवर्ड का कंट्रोल और सपेस बॉटम और संप इतकर दबाएंगे जुम करने के बाद इसके बाद इसको हम क्राप करेंगे क्राप करने के लिए क्राप टूल को स्लेट करेंगे यहां से टूल में जाएंगे यहां से क्राप टूल को यहां से स्लेट करेंगे क्राप तो स्लेक्ट कर लेंगे इसके बाद माउस का बटम दबा के इस तरह से जितना आपको क्राप करना है इस तरह से आपको इसको स्लेक्ट करेंगे तो आप यहां देख सकते हैं, अच्छे से select नहीं हो रहा है, इस तरह से problem आ रहा है, तो अपने mouse का यहां right button क्लिक करना है, आपको यहां cancel पे click कर दिना है, इसके बाद आपको यहां उपर जाना है mouse से, आपको यहां clear पे click कर दिना है, इसके बाद फिर से mouse का button दबा के इस तरह कर सकते हैं आप यहां देख सकते हैं जितना आप स्लेट करना चाहते हैं उतना आप अच्छे से स्लेट कर सकते हैं आप यहां देख सकते हैं यहां से अच्छे से आपको यहां से स्लेट कर लेना है तो आप यहां देख सकते हैं थोड़ा है इसको हम रोटेट कर लेते हैं थोड कराप करने के बाद इसके बाद आप यहां देख सकते हैं इसमें light कम है तो light बढ़ाएंगे light बढ़ाने के लिए आपने keyboard का control shift यल बटम दबाएंगे एक साथ इसमें automatic light बढ़ जाएगा और light बढ़ाना चाहते हैं तो और इसके बाद आपको यहां उपर जाना है आपको यहां image पे click करना है इसके बाद यहां adjustment पे इसके बद आपको इस side में आ जाना है आपको यहां brightness contrast पे click कर देना है इसके बाद आपके सामने इस तरह से आगा तो आप यहां mouse से पकड़ के इस तरह से अपने photo के यहां से बढ़ा सकते हैं, यहां से बढ़ा लेना है, इसके बाद यहां से डार्क भी कर सकते हैं, यहां बढ़ा के, बढ़ाने के बाद इसके बाद आपको यहां से ओके कर देना है, यह देख सकते हैं, यहां से यहां से जाना है, यहां जाना कोने में यहां इस पर क्लिक कर द लेते हैं इसको भी हम क्राफ टूल से स्लेट करेंगे जितना मुझे क्राफ करना है तो इसको भी हम स्लेट कर लेते हैं क्राफ टूल से इस तरह से इसको अच्छे से माउस से इस तरह से स्लेट कर लेना है जितना आपको क्राफ करना है तो इसको हम स्लेट कर लेते हैं select करने के बाद फिर से keyword का enter बटम दबा देंगे यह इमेज कराप हो जाएगा इसके बाद कराप करने के बाद इसमें भी light बढ़ाएंगे keyword का control shift yel बटम दबाएंगे एक साथ इसमें भी automatic light बढ़ जाएगा तो आप यहां देख सकते हैं इसमें और light बढ़ाने के लिए आपको उपर यहां image पर जाना है आपको यहां image पर click कर देना है इसके बद यहां adjustment पर फिर से आपको इस side में इधर आ जाना है फिर से brightness, contrast पर click कर देना है इसके बद आपके सामने इस तरह सा आएगा यहां सभी फिर से आपको यहां से light बढ़ा लेना, जितना आपको बढ़ाना है, तो आपको बढ़ा लेना है, यहां से dark कर लेना है, करने के बाद इसके बाद फिर से आपको यहां से ok कर देना है, ok करने के बाद आपको यहां से फिर से इस पर यहां कोने पर यहां किलिक कर दे तो आप यहां देख सकते हैं मेरा दुनों image बनके ready हो गया है इसके बाद आपको अपने keyword का control यह दबाएंगे इसके बाद आपको यहां से इस पे क्लिक करके अपने paper को select कर लेना है तो आपको यहां से a4 को यहां से select कर लेना है select करने के बाद इसके बाद यहां से ok कर देना है ok करने के बाद इसके बाद इसके बाद इसको इसको move करेंगे move करने के लिए आपको move tool को यहां से select कर लेना है select करने के बाद इस पे क्लिक करके mouse का button लाके इस पे छोड़ देना है इस पेज पे, इस तरह से इस पे क्लिक करके थोड़ा इधर इसको कर लेना है, इसको भी इस पे क्लिक करके इस पे पेज पे मूब कर देना है, मूब करने के बाद इस पे क्लिक करके बड़ा कर लेना है, इसके बाद इस पे क्लिक करके आप इहां देख सकते हैं, इस तरह से कर लेना है तो आप यहां देख सकते हैं यदि आपके image पर selection इस तरह से नहां है तो आपको यहां कोने में जाना है आपको यहां इस पर क्लिक कर देना है इसके बाद आपको यहां इस पर भी क्लिक कर देना सेलेक्शन आपके इमेज पर आ जाएगा यहां से इमेज को यहां से बढ़ा भी सकते हैं किवोड का सीफ बटम दबा के इस तरह से इमेज को बढ़ा सकते हैं इंटर बटम दबा देंगे इस तरह से यहां से इसको छोटा भी कर सकते हैं बढ़ा भी कर सकते हैं यहां से इसको भी हम बढ़ा लेते हैं इस तरह से दोनों साइज में कर लेते हैं इस तरह से आपको साइज में यहां से बढ़ा लेना है बढ़ाने के रेडी हो गया है इसके बाद प्रिंट कैसे करेंगे प्रिंट करने के लिए आप अपने कीवोड का कंट्रोल पी दवाएंगे इसके बाद आपको यहां print पे click कर देना है इसके बाद आपको यहां produce पे click कर देना है इसके बाद आपने printer को यहां से select कर लेना है जो भी printer आपका रहेगा यहां से select कर लेना है select करने के बाद इसके बाद आप properties पे click कर देना है इसके बद अपने यहां से ए फोर को यहां से स्लेट कर लेना है इसके बद यहां से ओके कर देना है इसके बद यहां से ओके कर देंगे आपका अधार काड प्रिंट हो जाएगा तो आपको मैं देखा देता हूं तो आप यहां देख सकते हैं मेरा अधार काड प्रिंट हो गया झाल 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 झाल